Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे वो हमेशा दूसरों के बारे में बुरा सोचता है, वो तुम्हारे बारे में बुरा सोच रही थी, मैंने उसके बारे में बुरा नहीं सोचा, क्या वो मेरे बारे में बुरा सोचता है। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम किसी के बारे में बुरा सोचने के बारे में बात करते हैं, इनको इंग्लिश में बोलने के लिए हम थिंक इल ऑफ समवन का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है किसी के बारे में बुरा सोचना। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद थिंक इल ऑफ आता है और लास्ट में नाउन या प्रोनाउन में से कोई एक आता है। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आएगा और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो प्रोनाउन आएगा, जैसे कि me, you, him, her, us, them. यहाँ पर ये जो थिंक है ये as a main verb use होता है, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि थिंक्स, थॉट, थिंकिंग। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं इस पर बेस्ड, जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। वो हमेशा दूसरों के बारे में बुरा सोचता है। He always thinks ill of others. He always thinks ill of others. वो तुम्हारे बारे में बुरा सोच रही थी। She was thinking ill of you. She was thinking ill of you. मैंने उसके बारे में बुरा नहीं सोचा। I didn't think ill of him. I didn't think ill of him. तुम्हें उनके बारे में बुरा नहीं सोचना चाहिए था। You should not have thought ill of them. You should not have thought ill of them. वो हमारे बारे में बुरा सोचा करता था। He used to think ill of us. He used to think ill of us. किसी के बारे में बुरा सोचना सही नहीं है। It's not right to think ill of someone. It's not right to think ill of someone. क्या वो मेरे बारे में बुरा सोचता है? Does he think ill of me? Does he think ill of me? क्या तुम उसके बारे में बुरा सोच रहे हो? Are you thinking ill of him? Are you thinking ill of him? वो क्यों हमारे बारे में बुरा सोचती है? Why does she think ill of us? Why does she think ill of us? अब एक सेंटेंस आपके लिए, मैं किसी के बारे में बुरा नहीं सोचता। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे यह आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।